Bismillahirrahmanirrahim. Respected teachers and dear students, Assalamu alaikum. I am Waqas Ahmed. Today we will discuss about mathematics grade 1. This is our introduction to unit number 2. हम इस लेसन में देखेंगे कि Unit 2 में हम लोग किन चीजों के बारे में स्टडी करेंगे। तो अब आ जाएं मेन जो इनर टाइटल पेज की तरफ, और हमारा जो Unit 2 है उसका जो मेन टाइटल पेज है वो देखें, ये नंबर ऑपरेशंस के बारे में है। नंबर ऑपरेशंस के बारे में मींस के जो ऑपरेटर्स हम लोग नंबर्स के बिटवीन यूज करेंगे उनको हम लोग स्टडी करेंगे, डिफरेंट ऑपरेटर्स को। अब इसके जो टॉप राइट कॉर्नर के ऊपर आपको ये क्यूआर कोड मिलेगा, इसको जैसे ही स्कैन करेंगे तो इससे रिलेटेड जो Introduction से रिलेटेड वीडियो है वो आपको मिल जाएगी। और यहां पर इस साइड पे देखें, ये आपके पास सारे के सारे जो हैं एस एल ओज जो इस यूनिट के अंदर हमने डिस्कस करने हैं वो यहां पर डिपेक्ट कर दिए गए हैं। अब यहां पर उसके बाद फौरन जो है वो Introduction स्टार्ट होता है। Introduction इसी यूनिट के बारे में कि हम लोग इस यूनिट में क्या-क्या चीजें स्टडी करेंगे। देखें जरा नेक्स्ट पेज के ऊपर, जब आप नेक्स्ट पेज के ऊपर आएंगे तो आपको फर्स्ट एसएलओ मिलेगा जो कि एडिशन विदाउट कैरिंग है, क्योंकि यहां पर हम लोग मेन जो टू टॉपिक्स डिस्कस करेंगे, एक एडिशन को करेंगे और एक सब्ट्रैक्शन को करेंगे। हमारे पास जो बेसिक ऑपरेटर्स होते हैं, जो नंबर, जिनको नंबर ऑपरेशंस के नाम से जाना जाता है, वो हमारे पास फोर हैं बेसिक ऑपरेटर्स जो हैं, plus, minus, multiplication and division. तो यहां पर हम लोग सिर्फ जो टू ऑपरेटर्स हैं उनको यूज करेंगे, एडिशन को और सब्ट्रैक्शन को। तो यहां पर देखें हर कॉन्सेप्ट को जो है इस तरह एलेबोरेट किया गया है, जो कि हम लोग डिफरेंट लेसन्स के दौरान उनको डिटेल से स्टडी करेंगे। अब आ जाएं एक्सरसाइज, जो भी इस यूनिट में एक्सरसाइजेज होंगी उनको इस तरह डिस्क्राइब किया गया है। एक्सरसाइज टू ए सैंपल के तौर पे मैंने यहां पर दे दी है। कुछ हम लोगों ने इस यूनिट के अंदर जो है प्रोजेक्ट्स डाल दिए हैं या एक्स्ट्रा एक्टिविटीज डाल दी हैं या होमवर्क होम एक्टिविटीज डाल दी हैं, जो कि आप लोगों ने, स्टूडेंट्स ने in supervision of their parents और टीचर्स वो कंप्लीट करनी है, जिस तरह ये प्रोजेक्ट है। एंड then इस यूनिट को जब क्लोज किया है, आखिर में हमने रिव्यू एक्सरसाइज दे दी है। रिव्यू एक्सरसाइज में हमारे पास क्या-क्या चीजें इंक्लूड हैं, इसमें एमसीक्यूज हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं, एंड then कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी दे दिए हैं जो जिसमें जो हर एसएलओ के बारे में डिस्क्राइब्ड है। अब टोटल नंबर ऑफ लेसन जो आप लोग इस यूनिट में लेंगे वो आपके पास 19 लेसन हैं और यूनिट जो लेसन नंबर लेक्चर नंबर एट है वो एक्सरसाइज है, उसमें सोल्यूशन बताया गया है कि एक्सरसाइज टू ए का सोल्यूशन कैसे है, ये आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से ले सकेंगे। लेक्चर नंबर 16 जो है वो एक्सरसाइज टू बी का सोल्यूशन है। सिमिलरली लेक्चर नंबर 17 जो है वो एक्सरसाइज रिव्यू एक्सरसाइज टू है, उसका सोल्यूशन बताया कि किस तरह आपने क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। जो आपने लेसन्स लेंगे उनको उन उन लेसन्स में जो मेथड्स बताए हैं उनको अप्लाई करते हुए आपने ये एक्सरसाइजेस सॉल्व करनी है। वो यहाँ पर ये थ्री जो लेक्चर्स हैं ये एक्सरसाइज के सोल्यूशन हैं। अब आ जाए next at the end lecture number 18 में हम लोग पूरे यूनिट का जो है रिव्यू देखेंगे, उसमें देखेंगे क्या क्या चीजें हम लोगों ने डिटेल डिस्कस की हैं इस यूनिट के अंदर। तो स्टूडेंट्स आई होप कि आप लोगों को पता चल गया है होगा कि किस तरह आप लोगों ने इस यूनिट को यूज करना है या आपको आसानी होगी फर्दर नेक्स्ट लेसन में। Thank you very much. इंशाल्लाह अब हम लोग दोबारा अपने लेसन में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज।